Hello guys and welcome back to my channel SIRF IAS। साथियों, lexicon for ethics integrity and aptitude के आपके 2023-24 के एडिशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं PRASANNA VERMA आज आपके लिए लेकर आई हूँ इसका चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है civil services values and ethics in public administration, और ये उसका Part-6 है। बस 6 और 7 दो पार्ट करके ये चैप्टर हम कंप्लीट कर देंगे। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिएगा। इसका पहला टॉपिक आता है दोस्तों ब्यूरोक्रेटिकनेस। ठीक है, क्या होता है ये ब्यूरोक्रेटिकनेस, आइए उसको पहले आपको मैं समझाती हूँ। साथियों देखिए, एडमिनिस्ट्रेटिव अकाउंटेबिलिटी कौन तय करता है, है ना? ये तो इंश्योर ऑब्वियस सी बात है कि एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम करेगा। अब कोई बाहर की एक्सटर्नल एजेंसीज या अथॉरिटीज़ आ जाएं और इस बात को इंश्योर कराएं कि जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं हर एक लेवल पे वो अपना काम अच्छे अकाउंटेबल तरीके से करें। बट जो रूटीन प्रोसीजर होता है, जो प्रोसेस है इस एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम का, वो इस तरह का हो कि एडमिनिस्ट्रेशन काम करे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल तरीके से। कैसे काम करे? ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल तरीके से, ठीक है ना। और भारत के अंदर तो ब्रिटिश ने एक ऐसा सिस्टम बना दिया था जिसकी वजह से ऑफिसर्स और स्टाफ अकाउंटेबल थे ब्रिटिशर्स को, है ना। ब्रिटिश को वो एक सिंबल मानते थे और सिंबलाइज मतलब ब्रिटिश के लिए अकाउंटेबल थे, और किस को एज एन सिंबल मानते थे? और उस समय के वाइस रॉय हो गए, गवर्नर जनरल हो गए, प्रोविंशियल गवर्नर हो गए, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हो गए, उन्हीं को सब कुछ मान के अपना और काम धाम करा करते थे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या है कि बहुत सारे प्रोसीजर्स ये थे, but many of the procedures that they put, that they had put into place are still in force and thus ensuring that आज की जो सरकारी कर्मचारी हैं वो काम करने लगे हैं फॉर अ रॉन्गफुल ऑब्जेक्टिव, है ना, टू से द लीस्ट। और ये अकाउंटेबिलिटी मिसमैच जो है वो ल-, मतलब ये समझ लीजिए ये ल-, भारत के लोगों के लिए नहीं है, बट ये स्ट्रिक्ट प्रोसीजर ये फॉलो करने का है कि अपनी कुर्सी बचानी है। तो पूरी चीज़ जो बन गई है वो टाइम कंज्यूमिंग है, रेड टेप है, ब्यूरोक्रेटिकनेस है। तो अब ये bureaucraticness has been put to emphasize on this mentality, ये किस लिए रखा गया है? इस मेंटालिटी को यहाँ पर दर्शाता है, या आप कह लीजिए we say the whole plethora of ambience, जो ये पूरा कुछ चल रहा है, जो एक टिपिकल वर्क कल्चर ऐसा बना रहा है जिसे हम लोग कहते हैं ब्यूरोक्रेटिक वर्क कल्चर, है ना, bureaucratic work culture. And all, we all know what does it meaning imply, ठीक है ना। मतलब समझ लीजिए अपने लिए ही सब कार्य हो रहा है, अपने अलावा कोई कार्य किसी और के प्रति नहीं हो रहा है, ठीक है ना, ऐसा वाला सीन है। चलो भाई कोई दिक्कत नहीं है, आगे बढ़ा जाए। अब सीन क्या है, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स में अगर देखें है ना, that loss, that have lost their efficacy in आज के टाइम पे, है ना, अब उस टाइम पे चल रहा था।
उस टाइम की चीज़ें चल गई, आज तक आ गई। तो आज के टाइम पे बहुत सी चीज़ें हैं जो अपनी मतलब काम की नहीं है, जैसे office inspection whether of one's own office और ऑफ सबऑर्डिनेट ऑफिस। इंस्पेक्शन तो आज भी होता है, बट ज़्यादा, but often more as formality के तौर पे पेपर इंस्क्रिप्शन, इंस्पेक्शन ज़्यादा होता है, perhaps hurriedly completed towards the end of each financial year. अब क्या होता है, अब देखिए समझ लीजिए आज के टाइम पे चीज़ें बड़ी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो चीज़ें भी अपनी इंपॉर्टेंस खो के बैठ गई हैं। इंस्पेक्शन होना आज होता है लेकिन सिर्फ ऐसे दिखावा के तौर पे हो गया, फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होना है तो चलो आओ इंस्पेक्शन कर लेते हैं, पेपर ही तौर पे हाँ हाँ हमने इंस्पेक्शन किया, ठीक है, गए काम कर लिया। तो ऐसे इंस्पेक्शंस ऑफन करे जाते हैं ये सिर्फ इसलिए ताकि ये दिखाएं कि इंस्पेक्शन नॉर्म हमने कर दिया। कहते नहीं है जाओ वहाँ जाओ और वहाँ चेक करो सब काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और इसके लिए आपको एक सेल्फी भेजनी होगी फॉर एग्जांपल, है ना, फ़ोटो खींचनी होगी। तो लोग क्या करने लगे, हाँ गए वहाँ, चलो ठीक ठीक बढ़िया बढ़िया, वहाँ पहुँचे और फ़ोटो वोटो खींच ली और फ़ोटो वोटो खींच के वापस आ गए, कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्होंने एक तरीके से अपने बोझे, काम के बोझे को हटा दिया और कुछ नहीं किया। हाँ, सही से इंस्पेक्शन कोई नहीं होता है टाइम टू टाइम पे। और अगर इसमें थोड़ी बहुत कुछ कमियों के साथ आप जुड़ गए, कमियां पॉइंट आउट कर दी गई इंस्पेक्शन नोट में, तो फिर कह दिया वाह भाई वाह तुमने तो अपना काम पूरा कर लिया। अब जैसे समझो आपको कहा कि भैया ये एक ऑफिस है, यहाँ जाइए और आपका काम है कि आप ये सब जहाँ देख कर आइए कि सब कुछ सही चल रहा है, तो ठीक है, आप एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर में पहुंच गए, हाँ सब सही है, आपने पेपर में लिख दिया हाँ सब सही है, और कहीं तुमने जो है ये लिख दिया थोड़ा बहुत कि हाँ हल्की हल्की ये कमियां देखने को मिली हैं, तो तुमने वाह भाई वाह क्या काम कर दिया। मतलब कोई काम यहाँ पे सीरियसली नहीं हो रहा है, आप समझ रहे हो ना कि हाँ भैया बहुत सीरियसली काम हो गया और ये काम बहुत ढंग के तरीके से करा दिया गया है, और जो है मतलब टाइम टू टाइम अगर होगा तो ज़्यादा डर होगा, थोड़ा बहुत होगा तो फिर कोई ऐसा डर तो खासा देखने को मिलेगा नहीं, है ना। तो ऐसी चीज़ें देखने को जो है वो मिलती रहती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हालांकि जो पर्पस होता है ऐसे इंस्क्रिप्शन, सॉरी इंस्पेक्शन का, वो ये होता है ना कि जो है वो ऑफिस का क्या काम चल रहा है, है ना, वो देखें, कुछ इम्प्रूवमेंट होगा अगर आप बार बार जाओगे तो वो देखें। तो ये सब मेन काम होता है कि भाई प्रॉपर इम्प्रूवमेंट्स हो, फंक्शनिंग हो, प्रॉपर फ्यूचर बढ़िया हो, है ना, ऐसा एरियाज हम लोग देखें जहाँ पे सिस्टम प्रॉपर अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रहा हो। तो in the office function, if, if the office functions in a smooth and proper environment, then the number of issues getting sidetracked या delayed would decrease and decision makers यहाँ पे क्या पाएंगे, वो फाइल्स वैसी पाएंगे जिसमें सारे एक ज़रूरी इन्फॉर्मेशन होगी, केस को लेके, रिलेटेड रूल्स को लेके, लॉज को लेके, है ना, पॉसिबल उसके ऑल्टरनेटिव्स क्या हैं उसको लेके प्रॉपर चीज़ें होंगी। इसलिए ये ज़्यादा बेटर होगा कि ज़्यादा अप्रोप्रिएट डिसीजन वो ले पाएंगे एंड इसके हिसाब से जो ऑफिस के फंक्शनिंग है वो भी बढ़िया होगी, ज़्यादा स्टैंडर्ड्स ऑफ अकाउंटेबिलिटी होगी। लेकिन लोग क्या करते हैं, कहते हैं अरे नहीं जो हो रहा है ठीक है, जो है सब चंगा भला है, कोई दिक्कत नहीं है किसी चीज़ में, है ना।
तो ये है। अब आइए जो इंस्पेक्शन इंस्पेक्शन हम कह रहे हैं तो इंस्पेक्शन क्या है, आइए आपको थोड़ा सा इंस्पेक्शन के बारे में बताया जाए प्यारे साथियों। अब कहानी ऐसी है कि इंस्पेक्शन है ना, जांच करने आदमी जाता है ना, तो इससे ना सिर्फ मदद मिलती है सेक्शंस या सबऑर्डिनेट्स को जो कमज़ोर हैं, वीक हैं अपनी परफॉर्मेंस में, है ना, बल्कि इसके साथ साथ जिनको मोटिवेशन चाहिए वो उनको मिलता है। ज़्यादा सुपरविजन बॉस से जो है मिलता है, है ना, वो भी सुपरवाइज करता है प्रॉपर जो है उस जगह पे, उस ऑफिस के अंदर। बट इस बात को भी इंश्योर कराता है, ये सब अच्छाई चीज़ें तो है ही हैं कि भैया जो भी ज़रूरी प्रोसीजर है, है ना, कि मतलब चेकलिस्ट क्या है अलग अलग टाइप ऑफ एग्जामिनेशन की, अलग अलग टाइप ऑफ केसेस की, जो भी प्रोसीजर की ज़रूरत है वो प्रॉपरली फॉलो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, इस बात को भी देखा जाता है। फॉर एग्जांपल ये प्रिस्क्राइब करा जाता है कि जो file movement registers should be kept, kept at each desk, है ना, ये प्रिस्क्राइब्ड है कि फाइल मूवमेंट रजिस्टर हर एक डेस्क पे होना चाहिए। बट ये प्रैक्टिस शायद ही फॉलो करते हैं बहुत सारे ऑफिसर्स, है ना, हेड ऑफ डिपार्टमेंट के लेवल पे छोड़ दो तो बाकी जगहों पे शायद ही ये कोई फॉलो करता हो कि प्रॉपर फाइल मूव हो रही हो, ठीक है। तो इसलिए ना सिर्फ कुछ फाइल्स जो है वो मिसप्लेस हो जाती हैं इस जो है लापरवाही की वजह से, बट उसके अलावा subordinates who are not well intentioned can deliberately delay and misplace their files in case they have not received speed money from the citizen applicant concern. Regular and proper अगर इंस्पेक्शन किया जाएगा तो इस बात को इंश्योर कराया जाएगा कि फाइल मूवमेंट प्रॉपर तरीके से हो रहा हो और ये प्रॉपर सूटेबली ट्रैक्ड हो रहा हो ऑफिस में, है ना, सब कुछ। तो ये भी प्रिस्क्राइब करा जाता है कि जो भी सारे के सारे जो भी अ, आपके पेपर्स हैं जो किसी भी सेक्शन के द्वारा पाए जाते हैं, ये भी प्रॉपर इसकी डायरी में हो, इसमें एक रिसीट नंबर हो इनका, इसलिए ये डील करें विद अप्रोप्रिएटली, एकदम सही तरीके से इनके साथ डीलिंग हो पाएगी ना। तो कुछ क्लरिकल स्टाफ ये भी आराम proper are lax in this direction and proper stacks रखा है लूज पेपर्स का ऑफिस के अंदर। तो क्या है, ये आसान है कुछ लोगों के लिए ऐसे लूज पेपर कि भाई ऐसे लूज पेपर अगर ऐसे पड़े रहेंगे तो मिसप्लेस हो जाएंगे, है ना, और काम भी बड़ा डिले होने लग जाएगा। तो इंस्पेक्शन से मदद मिलेगी कि इस तरीके से शॉर्ट कमिंग्स, इस तरह की प्रॉब्लम से इजाद पाया जा सकता है। इंस्पेक्शंस इस बात को भी इंश्योर कराएंगे कि फाइल्स प्रॉपरली मेंटेन हो रही हैं, हर एक फाइल के अंदर एक प्रॉपर नंबर है as per subject matter, that use of part file is being avoided, है ना, पाइल्ड फाइल का यूज़ अवॉइड करा जाए, कि हर एक फाइल जो है इसकी पेजेस प्रॉपर ड्यूली नंबर हो, एक के बाद दूसरा नंबर, तीसरा नंबर, चौथा नंबर। फाइल्स को रैक में रखा जाए प्रॉपर सब्जेक्ट मैटर के हिसाब से, फाइल नंबर एक है तो एक के बाद दो ही फाइल नंबर रखा जाए, प्रॉपर नंबर वाइज फाइल रखी जाए, है ना। तो इन सबसे फ़ायदा ही फ़ायदा है। अच्छा, The tendency to downgrade the importance या sanctity of the administrative office inspection has also resulted in practice followed by some officers of letting the accompanying inspection team prepare the inspection note and they are signing it to complete the inspection. इसलिए effectively leaving the inspector to the clerks in the in the, uh, जो है इससे क्या होता है कि ये it, uh, effectively leaving the inspection to the clerks in the inspection team. अगर इंस्पेक्शन मान लीजिए इंस्पेक्शन अपना रोल बढ़िया से निभाए, ठीक है ना, if the inspection has to fulfil its role of being a tool for improving the qualitative and quantitative output of the work. अगर भैया ऐसा होना है कि इंस्पेक्शन ऐसा रहे कि जिससे यहाँ पे वो अपना प्रॉपर रोल निभा जो है वो अपना अपने रिजल्ट को पा पाए कि क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव आउटपुट ऑफिस का बढ़िया इम्प्रूव हो एंड इससे ऑफिस की एबिलिटी भी बढ़िया हो, अकाउंटेबिलिटी स्टेटमेंट बढ़िया बने, तो उस समय करना क्या होगा कि जो इंस्पेक्शन के लिए इंस्पेक्टिंग ऑफिस है, ठीक है ना, while courts taking the assistance of members of inspection team, इसे प्रॉपर डिटेल्स में जाना होगा, हर एक एस्पेक्ट के इंस्पेक्शन के खुद से ऑफिसर को काम करना पड़ेगा, sample files, registers, proper record देखना पड़ेगा, information storage retrieval system discuss करना पड़ेगा वर्किंग को ऑफिस की कि प्रॉपर इंस्पेक्टेड हुई है मीटिंग में इसके ऑफिसर्स के साथ, स्टाफ के साथ, जिनसे कहा जाएगा प्रॉपर कि आप मेजर्स सजेस्ट करिए जिससे हम इम्प्रूवमेंट ला सकें वर्किंग में ऑफिस की, ठीक है। अब अगर इस तरह का देखिए पीरियोडिक रिव्यू होता है ना, चाहे वो खुद के ऑफिस के इंस्पेक्शन से लिंक्ड हो और या फिर अलग से सेपरेटली कराया जा रहा हो, तो ये मदद करता है उन कैटेगरी ऑफ फाइल्स का पता लगाने में जो सब्जेक्टेड हैं टू the पेशी सिस्टम, पेशी सिस्टम ऑफ डीलिंग देम। अब आप कहेंगे पेशी system of dealing them, ma'am ये क्या चीज़ है? देखिए पेशी सिस्टम निकल के आता है from court working whereby for each cold case file the presiding officer indicates on its order sheet the date of पेशी, कि जब भी इस फाइल को रीसबमिट करा जाएगा after complying with the orders जो भी रिकॉर्ड करे गए हैं इस ऑर्डर शीट के ऊपर, ठीक है।
अब देखिए एडमिनिस्ट्रेटिव फाइल्स के लिए क्या होता है कि ऐसा सिस्टम कुछ ऐसा मैंडेट नहीं है, बट कुछ इंपॉर्टेंट या अर्जेंट फाइल्स आइडेंटिफाई करी जाती हैं इस कैटेगरी के हिसाब से ऑन हुज जिनकी note sheet portion the officer would indicate कि भैया उसमें डेट क्या होगी जिस दिन फाइल रीसबमिट करी जाएगी, या फिर फर्दर कंसिडरेशन कंप्लाई करने के बाद उन डायरेक्शंस के साथ as per the note sheet. इसकी ये कहानी होती है, ठीक है। इसलिए क्या है कि जो सबऑर्डिनेट स्टाफ है ये अकाउंटेबल होगा कंप्लाई करने के लिए उन डायरेक्शंस के साथ बाय सर्टेन डेट, एंड फिर से रीसबमिट करेंगे फाइल को फर्दर डायरेक्शन के लिए या फर्दर डिसीजंस के लिए, ठीक है। तो ये बात इंश्योर कराएगा कि जो फाइल्स हैं that require to be deal with on priority, है ना, जो फाइल्स को भैया प्रायोरिटी पे डील करना है वो डील करी जा रही हैं with in time bound manner, है ना, from one stage to another. ये काम सामने सामने अच्छे तरीके से आ जाएगा। अब देखिए पेशी सिस्टम जो है डील करने के लिए इम्पॉर्टेंट या अर्जेंट फाइल के साथ में, ये आप लिंक कर सकते हो एक ऐसे सिस्टम से भी of ensuring that necessary reminders ये ऑटोमेटिकली इश्यू हो जाते हैं एक फिक्स पीरियड पास होने के बाद। और पीरियोडिक रिव्यू ऐसे पेंडिंग ऑडिट बारस का या ड्राफ्ट का ये भी ट्रेडिशनली प्रिस्क्राइब करा जाता है हर एक ऑफिस के लिए या आप कह लीजिए कि डिपार्टमेंट के लिए। बट जो टेंडेंसी है जो डेवलप होती है to remain busy with achieving important targets, चाहे वो फिजिकल हो या फाइनेंशियल हो डिपार्टमेंट के ऑफिस के, या डील करना डे टू डे करस्पॉन्डेंस के साथ, फ्लो के साथ पिटिशनर की till the public accounts committee meetings, ये फिक्स हो जाता है। तो जब पेंडिंग ऑडिट के मैटर्स ये फटाफट से निकाले जाते हैं, देखे जाते हैं इनमें with a view of facing and seeing of the PAC meeting with minimum या एडवर्स कमिटमेंट्स के साथ में। अब ये देखिए, इसलिए क्या है, दस जो ऑब्जेक्टिव है इस ऑडिट सिस्टम का रिलेटेड टू हाईलाइटनिंग करना प्रोसीजर लाइक को that can be set right और to providing lessons for better administrative efforts in future are likely to get neglected unless regular periodic reviews trying to go into each pending audit para in details ये प्रॉपर किया जाता है। और जब सारी पनिशिंग हो जाती है उन लोगों की जिन्होंने गलत एक्शंस लिए हैं, ये जब हो जाता है is a lower order subjective of audit exercise as compare to making administrative system ज़्यादा अकाउंटेबल एंड एफिशिएंट फ्यूचर के लिए, ठीक है।
तो एक a world about internal audit as opposed to independent audit by AG, internal audit should be a tool for government. इनके हिसाब से क्या है कि इंटरनल ऑडिट एक ऐसा टूल हो सरकार के लिए जिसके माध्यम से वो अपने कामों को, अपनी वर्किंग को और इम्प्रूव कर सकें और यहाँ पे ज़्यादा अकाउंटेबल हो सकें। हालांकि ये तभी काम करेगा अगर इंटरनल ऑडिट पार्टीज़ को एक सुपरविजन में रखा जाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी के या एग्जीक्यूटिव हेड ऑफ डिपार्टमेंट के, जो अकाउंटेबल होंगे उस अकाउंट, उस प्रॉपर जो डिपार्टमेंट है उसकी वर्किंग से। ठीक है, अब देखिए जो ट्रेंड है प्रेजेंटली, बहुत सारी स्टेट्स गवर्नमेंट जो है वो क्या कर रही है ना, वो इंटरनल ऑडिट टीम्स जो है अपने फाइनेंस डिपार्टमेंट के साथ जो है लगा रही है मिनिस्ट्री के। ठीक है ना, इससे क्या हो रहा है भाई साहब, इससे ये हो रहा है कि जो इफेक्टिव, इससे बहुत ही बढ़िया इफेक्टिवनेस उनमें आ रही है ना। इससे क्या है कि जो दूसरा टीयर ऑफ एक्सटर्नल ऑडिट है, लाइक ऑडिटर जनरल का ऑडिट है ना, जो ज़्यादा कंसर्न होता है पॉइंट आउट करने के लिए या फिक्स करने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी या लैप्सेस जो हुए हैं ना उस टाइम में, तो वो उस टाइम में क्या है कि ना ये चीज़ ज़्यादा सही बैठ जाती है इसके साथ में, rather identifying good practices and procedure which could be emulated elsewhere और indicating procedures shortcomings which need to be set right for the future. अब इसमें और भी चीज़ समझिए, अगर रेगुलर कोई रिव्यू करा जा रहा है तो उससे क्या होता है, है ना, प्रॉपर डिटेल आ रही है उसमें, प्रॉपर एनालिसिस हो रही है, तो ये तो इस बात को तो अवगत कराएगी ही कि हर एक मैटर प्रॉपर डील हो रहा है एक अच्छे तरीके से, बट इसके अलावा क्या कदम हमें उठाने हैं सिस्टमैटिक इम्प्रूवमेंट के लिए, ये भी हमें यहाँ पे इससे दर्शाएगी। हालांकि जो टेंडेंसी है, अ, ये फटाफट से रिव्यू कर दो एकदम आखिरी टाइम पे, है ना, तो जब उस टाइम पे रिप्लाईज दिए जाते हैं पार्लियामेंट को, लेजिस्लेटिव को या हायर कोई सुपरवाइजरी अथॉरिटी को, जहाँ पे कोई टाइम ही नहीं होता उस समय आखिरी में प्रॉपर एनालिसिस का कि भैया पता नहीं चलता कि कैसे सही से चीज़ें ले जानी है, how to set systems right, but there is a time only to deal with a particular matter जो उठाया गया है, सिर्फ उतना ही काम हो पाता है। तो हर एक ऑफिस के लिए, डिपार्टमेंट के लिए बहुत सारे पीरियोडिक, जैसे मंथली कर दिया, क्वार्टरली कर दिया, एनुअल कर दिया, ऐसे रिटर्न्स और स्टेटमेंट ये प्रिस्क्राइब करे जाते हैं कि ऐसे बनाइए और इसे भेजिए सुपरवाइजरी अथॉरिटीज़ को हायर नेक्स्ट लेवल पे। इतनी बात सही है ना।
ठीक है, ओके। अब देखिए समझिए, अच्छा कुछ स्टेटमेंट्स परटेन करते हैं to implementation of governmental programmes and achievements of related targets and कुछ दूसरी भी चीज़ें टू इंटरनल हाउस कीपिंग या इंटरनल मैनेजमेंट के लिए आपका ऑफिस की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे ऑफिसर्स इसको एक रूटीन मैटर लेते हैं जो उनके लिए हाँ ठीक है, ये छोड़ देते हैं अपने सब ऑर्डिनेट स्टाफ पे कि आप बनाइए आप भेजिए, है ना, कुछ स्टेटमेंट्स को छोड़ के जहाँ पे सुपीरियर अथॉरिटी चीफ मिनिस्टर या चीफ सेक्रेटरी या पीएमओ तक की हो, तो उसके अलावा सब कुछ छोड़ दिया जाता है छोटे मोटे मैटर्स को, तो चलो अपने जूनियर स्टाफ पे कि आप देख लो अपने हिसाब से जैसा आपको समझ में आता है, ठीक है ना। तो ये जाना जाता है पर्टिकुलर इंटरेस्ट या जहाँ पे डिपार्टमेंट या ऑफिस की इमेज का सवाल होता है वहीं पे, या सरकार की या मीडिया की नज़र में आना होता है वहीं पे ये सुपीरियर वाले आते हैं, अदरवाइज़ तो सबॉर्डिनेट स्टाफ से करवा लेते हैं। तो ऐसे स्टेटमेंट इवन साइन करे जाए, अनसीन हो, देखे भाई देखे नहीं जा रहे हैं रूटीनली से, मतलब रोज़मर्रा में उन वो भेजे नहीं जा रहे हैं सीनियर अथॉरिटी को या हेड ऑफिस को, जहाँ पे देखा जाए कि भाई स्टेटमेंट एक बार रेडी हो गया, एग्जामिन होता प्रॉपर, एनालाइज होता हेड ऑफ ऑफिस या फिर हेड ऑफ डिपार्टमेंट के द्वारा, इवन कुछ मिनटों में होता था, तो कुछ प्रॉब्लम एरियाज हाईलाइट हो जाती है ना, कि जो प्रॉब्लम्स अभी नज़र नहीं आ रही हैं वो सब भी नज़र आने लग जाती, कदम उठाए जा सकते थे इस बात को इंश्योर कराने के लिए कि चीज़ें एफिशिएंट हो जाएं। तो जब एकदम से एफिशिएंट हो, रिस्पॉन्सिबल हो, अकाउंटेबल वर्किंग हो हर एक लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का, that in fact is the purpose कि क्यों आखिरकार प्रिपरेशंस ऐसे स्टेटमेंट के वो प्रिस्क्राइब करे जाते हैं फर्स्ट प्लेस पे ही कि भैया आप पहले ही ये सब चीज़ें कर लो, काहे के लिए बात के लिए बचा के रख रखा है, काहे के लिए बात के लिए टेंशन खोपड़ी पे रखी है। हाँ, तो ऐसा। अब आगे बढ़ा जाए, प्रेजेंट साइकोलॉजी क्या है, है ना, आज की साइकोलॉजी समझते हैं क्या है क्या नहीं है। देखिए जो ट्रेंड है आज के टाइम पे ये दिखता है to look to external agencies rather than to internalize efficiency for ensuring accountability. आज के टाइम आप देखते होंगे कि ऑर्गेनाइजेशन अपने यहाँ इंटरनल ऑडिटिंग बहुत ज़्यादा महत्वता देने की बजाय कोशिश क्या करता है कि बाहर ही कोई एजेंसी होगी वो हमें चेक कर लेगी तो ही हम उसके पे डिपेंड कर रहे हैं। अगर हम खुद को अच्छे से अपना जो है प्रॉपर मेंटेन रखेंगे तो अगर हमारा इंटरनल एक्सटर्नल किसी भी तरह से होगा हम एकदम साफ आएंगे, कोई प्रॉब्लम होगी नज़र आने लगेगी। लेकिन ज़्यादातर लोग डिपेंड हैं या इंतज़ार कर रहे हैं किसी एक्सटर्नल एजेंसी का। इसलिए if ensuring the achievement of district departmental sorry development goals is to be achieved then minister in charge या सेक्रेटरी इन चार्ज जो हों वो ऐसे डेजिग्नेटेड हों कि वो रेगुलरली विजिट करें डिस्ट्रिक्ट, देखें, रिव्यू करें, सॉर्ट आउट करें इम्प्लीमेंटेशनल प्रॉब्लम्स को, जनरली देखें प्रॉपर काम को। दस इससे जो सेंस है रिस्पॉन्सिबिलिटी का डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर का ये डाइल्यूट होगा और जो डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिसर्स का है, है ना, ये प्रॉपर डाइल्यूट होगा। तो ये कुछ फ़ायदे भरी बातें हैं। अगर मान लीजिए करप्शन को प्रॉपर चेक किया जा रहा है एंटी करप्शन डिपार्टमेंट के द्वारा, जैसे सीबीआई जैसी एजेंसीज़ के द्वारा या विजिलेंस कमिश्नर या ऑडिट पार्टीज़ के द्वारा, ठीक है, तो प्रॉपर इसको देखा जाएगा तो कैसे होगा कि प्रॉपर देखा जाएगा to rather than emphasizing the internal procedure and working to each office that can reduce opportunities for corruption. तो रिड्रेसल जो है कुछ पब्लिक ग्रीवियंसेस का, भाई दुख दर्द है, पीड़ा है लोगों की, उनका दुख दर्द समझना, एंड कुछ forwarded from the head office जैसे सीएमओ से, चीफ सेक्रेटरीज वगैरह से, ये जो भी पब्लिक ग्रीवियंसेस हैं उनको प्रॉपर एम्फेसाइज करा जाए, स्ट्रिक्टली तरीके से मॉनिटर करा जाए, rather than it being stressed that officers should initially function in such a manner कि कम से कम लोग जो है वो रेस करें अपने ग्रीवियंसेस को। कहने का मतलब मुद्दा मुद्दा मोटा मोटा ये है कि भैया अगर पब्लिक को कोई दुख है तो उस दुख को दूर करने के बारे में सोचिए, ठीक है, उस दुख को दूर करने के बारे में सोचिए, ना कि ऑफिसर्स इस चीज़ पे ध्यान दें कि भैया जो भी दुख दर्द है वो कम से कम लोग रेस करें हायर अथॉरिटीज़ तक। भाई दुख रेस करें, पता तो चले आखिरकार पब्लिक को प्रॉब्लम है कहाँ पे। तो ये जो ब्रीफ कमेंट है इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल कम से कम इंपॉर्टेंस दोगे स्पेशल एजेंसीज को या अकाउंटेबिलिटी ऑफ वॉच डॉग्स को that government creates to oversee and ensure from outside that each office function in a more accountable manner. हालांकि ये चीज़ सही है कि अगर अच्छी खासी अटेंशन दिए जाए ट्रेडिशनली प्रिस्क्राइब्ड ऑफिस प्रोसीजर्स को, जैसे कि इसमें सिस्टम ऑफ ऑफिस इंस्पेक्शंस वगैरह हो गया, रूट मतलब लगातार है ना, रूटीनली फॉलो प्रॉपर करा जाए एफिशिएंट और अकाउंटेबल मैनर में, तो चीज़ें सही रहेंगी। और समझिए आज के टाइम पे प्रेजेंट डे जो इंडक्शन ट्रेनिंग है सरकारी ऑफिसर्स की, वो एक सही भावना, एक सफिशिएंट अटेंशन नहीं देती to teaching the implementers about office procedures and how best to follow them और how to be effective while conducting inspection. And most of जो सबॉर्डिनेट्स हैं, क्लरिकल स्टाफ है, रेयरली कोई भी ट्रेनिंग पाते होंगे, इसलिए ये इतने फेमिलियर ही नहीं है अपने ऑफिस मैनेजमेंट प्रोसीजर्स के साथ में, ना कैसे बिहेव करना है, है ना, इफेक्टिव ऑफिस इंस्पेक्शन कैसे करना है पता ही नहीं है, ना ही एप्स भाई nor in the absence of such training have they been sensitized about rationale and importance of such procedures. In fact, Chief Minister Had once directed to plan in such a way so that हर एक ऑफिसर और स्टाफ जो हो हाईएस्ट से लोवेस्ट लेवल का स्टेट सेक्रेटेरिएट में, वो put through a short course on use of office procedures and the proper ways of dealing with and maintaining files to ensure quick and appropriate decision making, because ज़्यादातर जो लोग होते हैं सेक्रेटेरिएट में वो इग्नोरेंट होते हैं और ये जो है इस मामले में लैक कर रहे होते हैं। हुँ? अब देखिए नेक्स्ट आता है एग्जिट, वॉइस और लॉयल्टी थ्योरी। ये थ्योरी क्या है, किसने दी, पहले ये बता देती हूँ। ये थ्योरी देने वाले व्यक्ति थे एल्बर्ट ओ हर्शमैन। ठीक, इनके हिसाब से सीन क्या था, इस थ्योरी के हिसाब से सीन ये है कि जो ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स होते हैं, अब वो ऑर्गेनाइजेशन कैसी भी हो सकती है, ठीक है, चाहे वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो नेशन हो, चाहे वो कोई भी part of form of human grouping हो, इनके पास क्या होता है कि एसेंशियली दो पॉसिबल रिस्पॉन्सेस होते हैं जब इनको कोई दिक्कत होती है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, या, या मतलब, अ, क्वालिटी या बेनिफिट किसी मेंबर को कम मिल रहे हैं। जब वो मेंबर इस चीज़ को दर्शाएगा तो उसके पास मेनली दो तरीके होते हैं। एक होता है एग्जिट, एग्जिट का मतलब उस ऑर्गेनाइजेशन से उसने खुद को बाहर निकाल लिया, और दूसरा होता है वॉइस की जो उसके साथ बुरा हो रहा है उसके खिलाफ उसने आवाज़ उठाई, है ना, कंप्लेन करी, अपना दुख दर्शाया या प्रपोजल दिया for a change. For example, देश के नागरिकों के ऊपर जब कुछ बहुत आफत सी आने लगती है तो वो लोग क्या करते हैं, हाँ, या इमिग्रेट करते हैं, वहाँ से भैया जाने लगते हैं छोड़ छोड़ के, और या क्या करते हैं कि प्रोटेस्ट करने लगते हैं। सेम तरह से एम्प्लॉयज़ क्या करते हैं, या तो उस जॉब को छोड़ के चले जाते हैं, ठीक है ना, या फिर अपना दुख दर्द दिखाते हैं ताकि भैया सिचुएशन वहाँ की और इम्प्रूव हो सके। इतनी बात आपको समझ में आ रही है? तो दोनों ही एग्जिट हो या वॉइस हो, इनका यूज़ करा जाता है एज अ मेजर ताकि डिक्ला जो, जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें चीज़ें सही हो सकें। As a measure a decline in the organisation अगर है तो इसमें दो तरीके हैं जिससे एक बदलाव ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लाया जा सकता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आई? दोनों ही एग्जिट हो या वॉइस हो, इनका यूज़ करा जा रहा है मेजर करने के लिए डिक्लाइन को ऑर्गेनाइजेशन के। आप समझ गए वॉइस को कैसे? Voice is by nature more informative in that it also provide reason for the decline. देखिए वॉइस सही है, अगर कोई आवाज़ उठाता है तो वो ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है कि भैया लोग बता रहे हैं ना कि उनको दुख क्यों हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, वो क्यों छोड़ना चाहते हैं ऑर्गेनाइजेशन को, ठीक है।
और exit taken alone only provide the warning sign of decline. Exit सिर्फ मान लीजिए लोग छोड़ छोड़ के ही निकल रहे हैं तो एक तरीके से वार्निंग साइन हो गया ना कि डिक्लाइन हो रहा है। तो एग्जिट और वॉइस ये दोनों इंटरेक्ट करते हैं यूनिक तरीके से, कभी-कभी अनएक्सपेक्टेड तरीके से, by providing greater opportunity for feedback and also criticism. तो exit can be reduce. Conversely, stifling of dissent leads to increased pressure of for members of the organization to use the only means of available to express discontent and department and departure. तो जनरल प्रिंसिपल इसलिए ये है इज दैट कि जितनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी होगी एग्जिट करने की, ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ने की, उतना ज़्यादा ये कम है, ये मतलब ये कम, अ, क्या कह सकते हैं चांसेस हैं कि वॉइस का यूज़ करा जाए। लोग कोशिश करते हैं अरे छोड़ भगाओ, यहाँ से निकल लो, ज़रा सही है। हालांकि interplay of loyalty can affect the cost benefit analysis कि आपको भाई एग्जिट यूज़ करोगे आप कि वॉइस यूज़ करोगे। देखिए जब लॉयल्टी होती है आपके ऑर्गेनाइजेशन के प्रति, है ना, चाहे वो आपकी भक्ति है अच्छी तरीके से पॉलिटिकली या ब्रांड लॉयल्टी है कंज्यूमर्स के लिए, तो उस टाइम पे एग्जिट कम हो जाती है प्यारे साथियों। उस टाइम पे क्या होता है, एग्जिट कम हो जाती है जिस समय लॉयल्टी होती है। तो ये एक मोटी-मोटी बात है, स्पेशली जहाँ पे ऑप्शंस एग्जिट करने के वो इतने अपीलिंग ना हो, मतलब स्मॉल, अ, जॉब मार्केट हो, पॉलिटिकल या फाइनेंशियल हर्डल्स हो कि बाहर जाओगे तो दिक्कत होगी मूव करने में। तो by understanding the relationship between exit and voice and the interplay that loyalty has the same choices, organisation क्या कर सकता है, क्राफ्ट कर सकता है तरीकों को ताकि बेटर तरीके से एड्रेस कर सके उनके मेंबर्स को, उनके कंसर्न, इश्यूज एंड देयरबाय इससे क्या हो कि इम्प्रूवमेंट अफेक्ट करे। तो फ-, इस बात को failure to understand these competing pressures, इससे क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन डिक्लाइन होगा, फ्यूचर में फेलियर होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। हम्म? तो ये यहाँ पे कहानी है इसकी, और जो आपने समझी। तो आप एक काम करते हैं, है ना, छोटा ही सा इसको पार्ट को रखते हैं क्योंकि उसके पार्ट नेक्स्ट वाला भी उतना ही छोटा रहेगा और अपना ये चैप्टर हो जाएगा कंप्लीट। कैसा लगा आपको आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अच्छा लगा तो do like share and subscribe, और बाकी आप ज्वाइन बटन को प्रेस करके मेरी मेंबरशिप को ज्वाइन करके मुझे मेरे काम में सपोर्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching. मिलती हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।